इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Khadi Veda Sanjeevani hair treatment kit में एक शैम्पू, स्पा कंडीशनर, बालों को पोषण देने वाला टॉनिक और केंद्रित गोलियां शामिल हैं। ये पूरी किट एक संपूर्ण देखभाल प्रणाली है जिसे विशेष रूप से सुपर मुलायम, रूसी मुक्त, चमकदार और स्वस्थ बाल देने के लिए डिज़ाइन किया गया है। आयुर्वेदिक फॉर्मूला बालों को पोषण देता है और बालों का झड़ना कम करता है। बाल पूरी तरह से ग्लैमरस हो जाते हैं। यह विदेशी शैम्पू एक बाल बचाव फॉर्मूला है जो प्राकृतिक तेल को छीने बिना बालों को जड़ों से सिरे तक साफ करता है। ये बालों की मात्रा बढ़ाता है और उन्हें स्वस्थ चमक प्रदान करता है। मोटे, घुंघराले और रंगे हुए बालों को नियंत्रित करने के लिए इसका सबसे अच्छा उपयोग किया जाता है। ये शानदार कंडीशनर एक गहरा पोषण देने वाला फॉर्मूला है जो आपके बालों के लिए अद्भुत काम करता है। ये चिकने और मुलायम बाल देता है। क्रीम कंडीशनर बार बार उपयोग से सूखापन और घुंघरालेपन को कम करता है। सर्वोत्तम परिणामों के लिए इस कंडीशनर का उपयोग संजीवनी हेयर शैम्पू के साथ करें। आयुर्वेदिक टॉनिक जड़ी बूटियों और उन्नत विज्ञान का एक जादुई मिश्रण है। अद्भुत बाल देने के लिए डिजाइन किया गया ये टॉनिक जड़ों को पोषण देता है, रोमों को खोलता है और बालों के विकास को बढ़ाता है। बार बार उपयोग से बालों के झड़ने में उल्लेखनीय कमी आती है। बाल मुलायम और मजबूत बनते हैं। ये कैप्सूल एक आयुर्वेदिक औषधीय फॉर्मूला है जो बालों को अंदर से पोषण देने के लिए हर्बल अर्क का उपयोग करता है। ये टैबलेट शरीर को पोषक तत्व प्रदान करने के लिए डिज़ाइन किया गया है जो बालों को स्वस्थ, मुलायम और सुंदर बनाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सौंफ के बीज का अर्क बालों के विकास को बढ़ावा देता है और बालों के रोम को मजबूत करता है। दो, ये बालों की क्षति को रोकता है और खोपड़ी को पोषण प्रदान करता है। तीन, ये बालों की प्रबंधन क्षमता को भी बढ़ाता है और बालों को मुलायम बनाता है। चार, चुकंदर प्राकृतिक रूप से बालों को कंडीशन करता है और उन्हें मुलायम बनाता है। पाँच, ये प्रोटीन से भरपूर है और खोपड़ी और बालों को पोषण प्रदान करने के लिए जाना जाता है। छह, अमर बेल बालों का झड़ना कम करने और बालों के तेजी से विकास को बढ़ाने में बहुत प्रभावी है। सात, यह एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है और बालों को हानिकारक पर्यावरणीय जोखिम से सुरक्षित रखता है। आठ, मिठो नीम बालों को मजबूत और रूसी से मुक्त बनाता है। नौ, बालों के झड़ने की समस्या के इलाज में यह एक प्रभावी उपाय है।
दस। जसुद की पत्तियों का अर्क बालों को चमकदार, काला और रेशमी बनाता है और बालों को टूटने से बचाता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।